जय श्री राम सभी भक्तों को, जय माता की। फिर एक नई वीडियो के साथ हाजिर हो गए हैं और आज की जो हमारी वीडियो है इसमें आप बताइए, जैसे कि नवरात्रि आ रही है, चैत्र माह की ये नवरात्रि पड़ रही है, तो इस नवरात्रि पर हनुमान जी को कैसे प्रसन्न करें या हनुमान जी की कौन सी ऐसी विशेष पूजा हमें करनी चाहिए जो हमारे लिए कल्याणकारी हो और हनुमान जी की अपार कृपा भी हमारे घर में हो। तो हमारे साथ अंत तक बने रहिए, तभी आपको सारी वीडियो समझ में आती है। अगर वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक करें, Share करें, कमेंट करें और अगर चैनल पे पहली बार ही देख रहे हैं तो चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन उसको प्रेस करें ताकि आने वाली हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले ही आपके फोन में पहुंच जाए। चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। जय श्री राम।
जय श्री राम, जय श्री बालाजी महाराज। माता रानी की सदैव कृपा बने और मेरे बाबा की सदैव कृपा आपके ऊपर हमेशा ही बनी रहे, क्योंकि सच्चे मन से जब आप किसी वीडियो को देखते हो, कोई पूजा करते हो, पाठ करते हो या किसी भी मंत्र का जाप करते हो, तो कृपा तो बनेगी बनेगी। इसी प्रकार से चैत्र मास के जो शुभ प्रारंभ हो रहा है, माता रानी का आगमन हो रहा है, तो आपको पहले से ही तैयारी कर लेनी चाहिए। और साथ में माता तो आएंगी आएंगी और बाबा भी आएंगे। और बाबा की, हमें बाबा को कैसे प्रसन्न करना है, गुप्त, अब जैसे गुप्त नवरात्रि की पूजा हम करते हैं और चैत्र मास की नवरात्रि जो है, दो नवरात्रि गुप्त होती है और दो ही नवरात्रि जो है खुले तौर पर मनाई जाती है। इसमें व्रत की प्रक्रिया भी होती है, सब कार्य होते हैं। तो आपको हनुमान जी को प्रसन्न करना है इस नवरात्रि में। ऐसा कौन सा पाठ है, ऐसा कौन सा मंत्र है जिससे हनुमान जी प्रसन्न हो जाए, जिससे हनुमान जी की कृपा आपके घर में सदैव वास करे। तो आपको चैत्र मास की नवरात्रि में प्रतिपदा तिथि का आगमन तो होता है और नव वर्ष की भी शुभकामनाएं होती है। और नव वर्ष कहते हैं कि हमारे जो नव वर्ष है हिंदू संस्कृति के हिसाब से, सत्य सनातन के हिसाब से, तो हमारा जो नव वर्ष होता है वो एक अप्रैल से होता है। तो लेकिन हम ये मानते हैं कि जो है चैत्र मास की प्रतिपदा जो तिथि होती है उसी से ही शुरुआत होती है। और इसी प्रकार से नवरात्रि का जो आगमन है कुछ मार्च में ही हो गया है। तो इसी प्रकार से प्रतिपदा जो तिथि है चांदन पक्ष की, इसमें बुधवार है। बुधवार का जो दिन है गणपति बाबा का होता है और गणपति भैया की आपको आराधना करनी है, उनका ध्यान करना है, क्योंकि वक्रतुंड महाकाव्य सूर्य कोटि संभवा निर्विघ्न करो में देव सब कार्येषु सर्वदा।
सर्वप्रथम पूजना।
तो गणपति जी का आगमन करना है, तो आगमन कर कर आपने आपकी पूजा को स्टार्ट करना है। इस अगर आप चाहते हो हनुमान जी को खुश करना, हनुमान जी को प्रसन्न करना, तो आपने एक भोग लगाना है विशेष और एक पाठ करना है हनुमान जी को खुश करने के लिए। आपने लाल सिंहासन पर स्थान देना है हनुमान जी को, राम दरबार हो, माँ का दरबार हो, तो और अगर माँ का दरबार में नहीं है, राम दरबार में माता सीता है, तो वही दरबार है, वही राम दरबार है और उसी में हनुमान जी है। और आपने क्या करना है, रामायण का पाठ करना है, नौ दिन की रामायण का पाठ करना है।
रोज नौ दिन की रामायण आपने नौ दिन में पूर्ण करनी है। रामायण रामचरित्र मानस का पाठ करना है। अभी आपने देखा कि यूपी के अंदर अब एक व्यक्ति ने रामचरित्र मानस के ऊपर एक उंगली उठाई। आप सोच के देखो, आपको रामचरित्र मानस का गुणगान करने से घर में कृपा आएगी, हनुमान जी का वास होगा, हनुमान जी की कृपा आपके घर में वास करेगी। आप स्वयं आजमा कर देखो इस चीज को, आप करो, शुरुआत करो। आप नवरात्रि के अंदर देखो, आप रामायण का नौ दिन में पूर्ण करनी है आपने रामायण, और जब रामायण आपकी पूर्ण होएगी उसका आपने दशांश हवा हवन कर देना है। और हवन करना है ओम सीताराम स्वाहा इस मंत्र से। मैं आपको बताऊंगा किस प्रकार से आपको करना है, सामग्री किस क्या यूज करनी है ये भी बताऊंगा आपको।
सामग्री क्या होनी चाहिए,
आपने रामायण का रोज एक अध्याय करो, ओम तुलसीदासाय नमः, ओम वाल्मीकियाय नमः, ओम गौरीपत्याय नमः, ओम सैपतिकाय लक्ष्मणाय नमः, सैपतिकाय शत्रुघ्नाय नमः, सैपतिकाय भरताय नमः, ओम श्री हनुमते नमः। इस नाम को लेकर आपने शुरुआत कर देनी है। और गणेश जी महाराज की शुरू में अपने नाम लेना ही लेना है, श्री सीताराम भगवान का नाम लेना है, माँ दुर्गा का नाम लेना है और रामायण का पाठ शुरू कर देना है।
ध्यान कर।
रामायण का पाठ जो आप करोगे शुरुआती तौर पर हिंदी और जो भाषा वो जिसमें रामायण है लिखी हुई है उसमें भी कर सकते हो, और साथ में उसके साथ हिंदी भी लिखी होती है, हिंदी दोनों को ही पढ़ सकते हो आप, ताकि जो आप पढ़ रहे हो उसका जो आपको अर्थ है वो भी समझ में साथ के साथ आता रहे। अगर आपकी आपके अंदर स्टेमिना है करने का तो नौ दिन में आपने पूर्ण करनी है, इस हिसाब से आपने पाठ को करना है। रोज के दस अध्याय कर रहे हो, बीस अध्याय कर रहे हो, पचास अध्याय कर रहे हो, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। और लगातार जब आप पाठ कर रहे हो, पाठ करते करते जो आपने संपुट लगाना है, संपुट जो है वो आपने लगाना है मंगल भवन अमंगल हारी, द्रभु सुदश अजर बिहारी, दीन दयाल विरत संभारी, हरुनाथ प्रभु मम संकट भारी। हर किसी का सिद्ध संपुट होता है, हमने ये संपुट को सिद्ध कर रखा है, तो हम यही यही संपुट आपको बताते हैं हर बार, हर वीडियो में, चाहे सुंदरकांड का पाठ कर रहे हो, चाहे आप कोई भी देवी पाठ कर रहे हो, तो मैं यही संपुट लगाता हूं। मेरे को बाबा की कृपा से इसी संपुट से सब कुछ कृपा प्राप्त हो रही है। तो आप यही संपुट का गुणगान कीजिए और लगातार इसी का संपुट लगाकर आपके कोई कार्य नहीं बन रहे वो सब कार्य बनेंगे। हनुमान जी स्वयं आपके कार्य संवारेंगे। हनुमान जी आप आपके घर में किसी भी प्रकार की धन धान्य प्रॉब्लम, बीमारी सवारी, किसी भी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं होने देंगे। जिस घर में राम जी का नाम लिया जाता हो और वहां मेरे बाबा अगर कोई तकलीफ हो जाए तो ऐसा कहीं हो नहीं सकता, क्योंकि हनुमान जी को स्वयं संकट मोचन कहा गया है। और जहां जिस घर में राम जी का नाम लेते हो, हनुमान जी कभी अपनी पूजा से प्रसन्न नहीं होते। हनुमान जी प्रभु श्री राम की पूजा, माँ दुर्गा की पूजा जिस घर में होती है वहां पर हनुमान जी की कृपा सदैव ही होती है।
और नवरात्रों में तो सभी देवी देवताओं की कृपा होती है।
और साक्षात नवरात्रि के अंदर तो आपको पता है कि सभी देवी देवता प्रसन्न होते हैं।
प्रसन्न हो।
अगर आप हनुमान जी की पूजा कर रहे हो तो माँ भी प्रसन्न होएगी और साथ में ये लगा लो प्रभु श्री राम की की कृपा होएगी और आपके कुल और आपके पितृदेव की कृपा भी होगी।
कुल देवी देवता भी।
आप इस मौके को हाथ से मत जाने दो, इस मौके को आप पति पत्नी दोनों संकल्प लेकर चलो और ये कहो कि हम दोनों नवरात्रि के अंदर संपूर्ण रामायण का पाठ करेंगे। नौ के नौ दिन, 22 तारीख से नवरात्रि का प्रारंभ है और 31 को समापन है। और सब समापन होगा, उसमें आपको हवन जो करना है, आपने एक उपला ले लेना, उस गाय का उपला गोबर का बना हुआ, उस और पंच मेवाओं से आपने जो है हवन करना है, गाय का देसी घी हो। और ये हवन का जो जितना आप कर सकते हो, जितना आपका समर्थ है, एक माला, दो माला, चार माला, इक्कीस माला, ग्यारह माला, एक सौ आठ माला, जितनी, ओम सीताराम स्वाहा, ओम सीताराम स्वाहा, समझ गए? तो आपने ये ये आपके ऊपर डिपेंड करता है, लेकिन पंचमेवा का हवन ही करना है। देखिए किस प्रकार से कृपा प्राप्त होती है। और एक विशेष भोग जरूर लगाना है हनुमान जी को। और इस इसी पाठ के अंदर ही पान के बेड़े का भोग, पान के बेड़े का भोग क्या होता है, इस पर हमने वीडियो बना रखी है। हमारे चैनल के लोगों पर क्लिक कर कर वीडियो में जाओगे आप तो आप अपने आप नीचे देख लेना कि पान के बेड़े का जो है हमने उस पर वीडियो बना रखी है, तो <clears throat> हनुमान जी को पान के बेड़े का भोग लगाइए, मीठे पान के बेड़े का भोग लगाइए, उस पान का प्रसाद अपने घर में बांट दीजिए और देखिए आपके घर में किस प्रकार से कृपा होती है।
कैसे लगाते हैं?
और इस नवरात्रि के अंदर माता की अपार कृपा आपके घर में बरसेगी, बाबा की अपार कृपा आपके घर में बरसेगी। तो बोलिए जय सीताराम, जय श्री बालाजी महाराज।